सवाल है दिल्ली में तो इमान धरम चल गया लेकिन क्या वाकई शुशील कुमार शिंदे की जरित राजनिती या उस वोट बैंक में सेंद लगाने की इस्तिती में कॉंग्रिस नहीं है इसलिए इमान धरम वहाँ पर नहीं चलेगा हो सकता है चल जाए हो सकता है नहीं चले लेकिन बीजेपी इमान धरम की बात करते करते देखी अपने इमान को कहां पर ले गई युदरप्पा की चौकट पर नरेंदर मोदी के जरिये वापसी हो गई युदरप्पा की और युदरप्पा के चेरे की खुशी को पढ़िये ज थोड़ केवादे लोग्समाज पालेगां पालेगे जिस्टोरी में।